मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Our dreams have no limitations except those that we place on them. नमस्ते, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम medieval history of india से टेंथ लेक्चर पे डिस्कशन करेंगे, जिसमें हम रिलीजियस मूवमेंट से sufism ये टॉपिक कवर करेंगे। जैसे कि हम प्रीवियस लेक्चर में भक्तिज्म ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं, सो sufism के साथ आज का रिलीजियस मूवमेंट ये टॉपिक खत्म हो जाएगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। This is my Instagram ID, this is my Facebook page, this is my Telegram channel and this is my YouTube channel. So आइए sufi movement की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम sufi movement के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। sufi movement क्या है? Sufi movement is a mystical movement in Islam. So mystical में हम इसे रिलीजियस मिस्टिकल कह सकते हैं या फिर रिलीजियस मिस्टिसिज्म कह सकते हैं। ये मूवमेंट जिससे जुड़ी हुई है कुछ। सो, सबसे पहले हम देखते हैं कि while accepting the Sharia, Sharia यानी हम मुस्लिम लॉ कह सकते हैं या इस्लामिक लॉ कह सकते हैं, इसे ये लोग एक्सेप्ट करते हैं। They did not confine their religious practice to formal adherence and stress cultivation of religious experiences. यानी अगर हम देखते हैं ये Sharia भी अगर एक्सेप्ट करते हैं, मुस्लिम लॉ या फिर इस्लामिक लॉ जो इसे एक्सेप्ट भी किया जाता है, फिर भी ये लोग जो रिलीजन में कुछ प्रैक्टिसेस दी है जो कि ये लोग ठीक नहीं मानते उसे ये लोग फॉलो नहीं करेंगे, या फिर बहुत ज़्यादा रिलीजियस एक्सपीरियंस जो है उस पर स्ट्रेस नहीं करेंगे, और ये direct perception पे फोकस करते हैं भगवान के साथ। यानी एक तरह से इनके डायरेक्ट भगवान गॉड के साथ डायरेक्टली रिलेशन होते हैं, direct परसेप्शन होता है। जो भी रिलीजन में जो भी दी हुई है कुछ चीज़ें, कुछ फॉर्मल प्रैक्टिसेस है जो करके भगवान हासिल होंगे, इस तरह की चीज़ें जो बताई जाती है वो इसे ये अपने अकॉर्डिंग जो इन्हें ठीक लगता है उसे ये फॉलो करते हैं। अदरवाइज़ ये सब ऐसे कन्फाइन नहीं रखते खुद को किसी भी रिलीजियस practice में। सो, काफ़ी सारी जो रिलीजियस practice है उसके नाम पे लोगों को काफ़ी तकलीफ़ें होती है। सो, यही सब चीज़ें हैं कि थोड़ा सा लिबरल से ये लोग हमें दिखते हैं sufi movement वाले। अब डॉक्ट्रिन देख लेते हैं, डॉक्ट्रिन से हमें और ज़्यादा चीज़ें क्लियर होगी। The doctrine was based on union with God which can be achieved through love of God, prayers, fast, rituals without reference to Hindu और मुस्लिम, है ना। तो ये अपने अकॉर्डिंग जो जो भी ठीक लगते हैं, जो भी लिबरल लगते हैं, उस तरीके वो मेथड से अपनाते हैं भगवान के साथ खुद को जोड़ने के लिए। सो, इन्होंने एक यूनियन बना के रखा है अपना गॉड के साथ, गॉड को अपने खुद के साथ जोड़ के रखा हुआ है। किस तरह से, तो लव ऑफ गॉड हो गया, या फिर प्रेयर्स हो गए, या फिर कुछ फास्ट करके, या फिर कुछ रिचुअल्स है जो रिचुअल्स थोड़े से लिबरल लगते हैं उस तरह के रिचुअल्स विदाउट रेफरेंस टू, यानी जो हिंदुइज्म में जो रिचुअल्स दिए या फिर मुस्लिम में जो रिचुअल्स दिए उस उसमें से उन्हें जो ठीक लगते हैं वो, और बहुत ज़्यादा कोई ऑर्थोडॉक्सी नहीं होती है यहाँ पे। रिचुअल्स भी जो फॉलो होंगे वो बहुत लिबरल से रिचुअल्स होते हैं जिसमें जो कॉमन मैन मैन है या फिर जो कॉमन मासेस है उन्हें तकलीफ नहीं जाएगी।
सो, इनके अपने तरीके हैं हर चीज़ करने के। उसके साथ साथ हम आगे देखते हैं तो इनके मेन फीचर्स हम देख लेते हैं sufism के क्या है। सबसे पहले sufism जो है जो है ये ऑर्गेनाइज्ड इन डिफरेंट सिलसिलाज है ना। तो sufism में डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर्स होते हैं। आगे हम ऑर्डर स्टडी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा ऑर्डर्स क्या क्या है। उसके साथ साथ वेराइटी ऑफ आइडियाज़ होती है, यानी हम देखेंगे तो एक ही जगह से आइडियाज़ नहीं ली गई है, तो Islam में से तो ली ही जाएगी जो जो बेस्ट चीज़ें हैं वो जो प्रैक्टिसेस बेस्ट है उसे, उसके अलावा हिंदुइज्म से, क्रिश्चियनिटी से, बुद्धिज़्म से हो गया और जोरोएस्ट्रियनिज्म से हो गया। तो ये सब जो जो भी रिलीजन है, यानी जोरोएस्ट्रियनिज्म यानी हम पारसी रिलीजन कह सकते हैं जिसे, सो इसमें जो जो बेस्ट चीज़ें हैं उन सबसे यहाँ पे लिया जाएगा जो कि बहुत अच्छा होगा, एक तरीके से अच्छी प्रैक्टिसेस होगी उन्हें। सो हर जगह से अडॉप्ट की हुई कुछ आइडियाज़ होती है इनकी। सो ये अलग सा एक फीचर हमें देखने मिलता है sufism में। उसके साथ साथ aimed at service of mankind through spiritual self development है ना। सो, खुद का डेवलपमेंट कीजिए स्पिरिचुअली, ये खुद का डेवलपमेंट करते हैं और खुद का जब डेवलपमेंट किया जाता है स्पिरिचुअली तो उसके साथ साथ ये लोगों का जो भी सर्विस है वो सर्विसेज एक इंसानियत या फिर मानवता के लिए होगी इनकी। तो ये स्पिरिचुअल सेल्फ डेवलपमेंट करते हैं और फिर अपने आप को सर्विस में डाल देते हैं, मैनकाइंड के मानवता के सर्विस में ये डाल देते हैं। सो ये एक इनके बहुत एक अच्छी चीज़ है, बहुत बेस्ट फीचर्स आपको देखने मिल रहे हैं यहाँ पे sufism में। उसके साथ साथ they there they were eager to Hindu Muslim unity है ना। तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी हमेशा बनी रहे या फिर कल्चरल सिंथेसिस जो है हिंदू और मुस्लिम का कल्चर जो है वो सिंथेसिस बना रहे एक तरह से, जो बेस्ट चीज़ें हैं दोनों तरफ की वो उसमें हो और इस तरह का एक कल्चर हमें देखने मिले, यही इनके कुछ एम होते थे। हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए बहुत ज़्यादा ये ट्राई करते थे, बहुत फोकस्ड रहते थे। उसके साथ साथ जो भी ऑर्थोडॉक्सी चल रही है हर रिलीजन में, कोई भी रिलीजन में ऑर्थोडॉक्सी है उसे ये अपोज करते थे, क्योंकि ऑर्थोडॉक्सी से चलते सोसाइटी में काफ़ी बुरी चीज़ें भी हमें देखने मिली है। सो ये ऑर्थोडॉक्सी को पूरी तरह अपोज करते थे and they discourage materialistic life but not in favour of complete renunciation है ना। तो ये कहते थे कि जो मटेरियलिस्टिक लाइफ है उसे इंसान ने एक तरह से इंसान ने ठुकराना चाहिए या फिर उसे फॉलो नहीं करना चाहिए, जितना कम हो सकता है उतना फॉलो करना चाहिए मटेरियलिस्टिक लाइफ में। बट ये ऐसा भी नहीं कह सकते कि सभी चीज़ों का त्याग कर दो, पूरा कंप्लीट रिनाउंसिएशन कर दो और आप खुद ही एक संन्यासी बन जाओ, ये ये भी ये नहीं कहते थे। सो एक तरह से ये मटेरियलिस्ट टाइप मटेरियलिस्टिक लाइफ को तो डिस्करेज करते थे, बट ये फेवर में नहीं थे कि कंप्लीट रिनाउंसिएशन आप करें। ओके, सो ये इनके कुछ फीचर्स बनते हैं। और आप देखते हैं कि sufism जो है इसमें आप काफ़ी सारे सॉन्ग्स सुने हैं आपने, जो कि थ्रू यानी ये सॉन्ग के थ्रू भी जो गॉड होते हैं उन्हें उनके प्रति यहाँ लव है या फिर जो भी प्रेयर्स है ये सब यहाँ पे बताई जाती हैं। सो ये सब हम sufism में तो देखते ही है। सो अब सूफ़ी वर्ड्स कुछ देख लेते हैं और उनके मीनिंग जान लेते हैं। सो सूफ़ी वर्ड में हम सबसे पहले देखते हैं वर्ड, वो है तसव्वुफ। तसव्वुफ का मीनिंग होता है sufism. sufism के लिए काफ़ी बार तसव्वुफ ये वर्ड यूज़ किया जाता है। उसके साथ साथ शेख, पीर या फिर मुर्शिद, ये वर्ड आपको जब sufism में सुनने मिलते हैं तो इसका मीनिंग होता है स्पिरिचुअल टीचर। जो स्पिरिचुअल टीचर होता है, जो आपको ये sufism के जो भी आइडियाज़ है या फिर जो भी तरीके टेक्निक्स है ये सिखाता है, उसे उसे शेख, पीर या मुर्शिद कहा जाता है। फिर आता है मुरीद। मुरीद यानी डिसिपल, जो भी शिष्य जिन्हें सिखाया जा रहा है वो सब रहेंगे डिसिपल, जिन्हें मुरीद कहा जाएगा। उसके अलावा खलीफा, खलीफा यानी सक्सेसर। अब जो भी एक गुरु है, धर्मगुरु, उनके ये सक्सेसर होते हैं, वो होता है खलीफा। खलीफा के बाद आते हैं खानका। खानका क्या होता है, यानी खलीफा यानी सक्सेसर, यानी वो जाने के बाद जो अगला बनेगा वो खानका। खानका यानी एक प्ले, एक प्लेस होती है जहाँ पे स्पिरिचुअल रिट्रीट या फिर कैरेक्टर रिफॉर्मेशन किया जाता है, यानी वो जगह होती है जहाँ पे ये गुरु शिष्य वाला जो चल रहा है ना, कि जैसे आप पीर मुरीद वाला आप कह रहे हैं, तो ये सब इस प्लेस में चलता है जिसे खानका कहा जाता है। उसके बाद समा यानी म्यूजिकल रिसाइटल। समा का यूज तो होता ही है sufism में, आपने सुने होंगे sufism के काफ़ी सारे सॉन्ग्स, सो समा कहते हैं उसे। उसके साथ रक्स मीन्स डांस, रक्स होता है, रक्स मीन्स डांस होता है, समा मीन्स म्यूजिकल रिसाइटल होता है। कहीं कहीं पे समा के को दोनों चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है, म्यूजिक और डांस के लिए, बट रक्स जो है ये अलग से डांस के लिए भी यूज़ किया जाता है। तो उसके बाद हमें जो नेक्स्ट वर्ड देखने मिल रहा है वो है फना। फना का मीनिंग होता है सेल्फ एनाइलेशन। सेल्फ एनाइलेशन यानी हम कह सकते हैं कि पूरी तरह से खुद को झोंक देना इन चीज़ों में या फिर लीन हो जाना। सो इसे कहते हैं फना होना, है ना। फना होना यानी लीन होना या फिर खुद को उसमें पूरी तरह से झोंक देना या उसी चीज़ को सेल्फ अनाइलेशन भी कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है वो है जियारत। जियारत यानी पिलग्रिमेज। पिलग्रिमेज यानी जो भी टूम्ब है सूफी सेंट के, उस टीम पे वहाँ पे एक यात्रा यानी तीर्थ यात्रा यानी पिलग्रिमेज हम कह सकते हैं, तो वहाँ पे जाना, ये सब इसको जियारत कहा जाता है। और उसके बाद एक वर्ड आता है वो है इंसान ए कामिल। इंसान ए कामिल यानी perfect human with all good virtue, है ना। तो एक ह्यूमन होता है जिसमें सभी अच्छी चीज़ें होती है, उसे इंसान ए कामिल कहा जाता है। जिक्र तौबा, ये वर्ड यूज होता है। जिक्र यानी गॉड का जो नाम है वो लिया जाता है, इसको कहा जाता है जिक्र या फिर तौबा। उसके बाद वहादत उल वजूद। वहादत उल वजूद का मीनिंग होता है God for entire universe, unity of God and being, है ना। तो ये भगवान और जो भी हम लोग हैं इनकी एक यूनिटी या फिर एंटायर यूनिवर्स में एक ही भगवान, इसे वहादत उल वजूद कहा जाता है। उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं वो है मुकद्दम। मुकद्दम यानी हम देखते हैं कि representatives of the master. Master जो होते हैं उनके कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स भी होते हैं और उन्हें कहा जाता है मुकद्दम। सो इतने सारे वर्ड्स आपने अभी देखे जो कि आपको कभी-कभी देखने मिलते हैं सूफी sufism में या फिर सूफी वर्ड्स है ये और उनके ये मीनिंग्स है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सब मीनिंग्स और उनके और ये वर्ड्स। उसके बाद नेक्स्ट जो हमें देखना है वो three stages in the history of Sufism देखना है। sufism जो है अकॉर्डिंग टू हिस्टोरियंस ऐसा माना जाता है कि there were three stages in the history of Sufism. Sufism जो है उसमें थ्री स्टेजेस में वो डेवलप हुआ। फर्स्ट स्टेज जो है वो है खानका। टेंथ सेंचुरी में ये पीरियड चला जिसे खानका कहा जाता है। It is also called the golden age of mysticism, यानी sufism का ये गोल्डन एज था जिसे खानका कहा जाता है। सेकंड स्टेज जो है इसे तरीका कहा जाता है। इलेवन से फोर्टीन सेंचुरी तक ये चला, when Sufism was being institutionalised and traditional and symbol started being attached to it, है ना। सो यहाँ पे क्या हुआ, सिर्फ यहाँ पे डेवलप हुआ खानका में। उसके बाद तरीका आया। तरीका में होता है कि इंस्टीट्यूशन बना गया एक sufism से रिलेटेड, इंस्टीट्यूशनलाइज हो गया sufism. उसके साथ साथ ट्रेडिशनल हो गए, ट्रेडिशंस हो गए, ये सिम्बॉल्स हो गए, ये सब यहाँ पे अटैच होने लगे sufism से। और थर्ड स्टेज जो है उसे कहा जाता है तरीफा। तरीफा यानी हम क्या देखते हैं ये फिफ्टीन सेंचुरी ऑनवर्ड से चला और the stage when Sufism became popular movement, तो ये बहुत ज़्यादा फैल गया और sufism ये थर्ड स्टेज में बहुत पॉपुलर हो गया था। तो ये हम देखते हैं खान का सेकंड स्टेज है तरीका और थर्ड स्टेज है तरीफा। सो ये हो गया sufism के थ्री स्टेजेस। उसके बाद जो हमें स्टडी करना है वो है डिफरेंट सूफी ऑर्डर। जैसे कि मैं ऑलरेडी आपको कहा कि इसमें डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर्स होते हैं।
या फिर हम उन्हें सिलसिला कहते हैं, डिफरेंट सिलसिलाज हमें देखने मिलते हैं। तो ये देखते हैं क्या है। सबसे पहले the Sufi the Sufi came to be organised into orders और सिलसिला, है ना। तो इन्होंने खुद को ऑर्गेनाइज किया डिफरेंट डिफरेंट सिलसिलाज में। सो सबसे पहले ये जो बुक है आईन अकबरी जो बुक है उसमें ये सिलसिलाज दिए हुए हैं, काफ़ी सारे सिलसिला दिए हुए हैं। They were divided into Beshara and Bashara. Beshara और बशारा जो है ये दो है। जो Sharia लॉ के अगेंस्ट होते हैं उन्हें बेशारा कहा जाता है और जो Sharia लॉ के खिलाफ यानी फेवर में होते हैं उन्हें बाशारा कहा जाता है। सो ये दोनों के बारे में और इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं, ये दो ग्रुप्स के बारे में इन्फॉर्मेशन लेते हैं। बाशारा जो है Sufis, they follow the law of Islam, है ना, लॉ ऑफ Islam यानी Sharia, ये लोग Sharia को फॉलो करते हैं। और सिलसिला जो है वो एक सेंट होते हैं, वो इस सिलसिले को बनाते हैं और ये सिलसिला जो होता है ये आगे पूरे उनके जो डिसिपल है इसे कंटिन्यू करते हैं, यानी उनके शिष्य जो है वो इसे कंटिन्यू करते हैं। इस, इस जो है बाशारा उसमें अगर हम देखते हैं तो जो भी प्रोमिनेंट सिलसिला है या फिर सूफी ऑर्डर से यहाँ के वो है चुस्ती, चिश्ती, सेकंड है सुहारवर्दी, थर्ड है फिरदौसी, कादरिया, नक्शबंदी, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये जितने भी आपको दिख रहे हैं ये सब लॉ ऑफ Islam या फिर Sharia को फॉलो करते हुए ये sufism में होते हैं, इन्हें बाशारा कहा जाता है। ये है यहाँ के कुछ प्रोमिनेंट सिलसिलास। उसके बाद बेशारा, बेशारा जो है ये क्या होता है? बेशारा यानी हम देखते हैं कि आ, ये बिलीव नहीं रखते Sharia लॉ में, Sharia में ये बिलीव नहीं रखते। They came to be called as Mast Qalandar, इन्हें मस्त कलंदर कहा जाता है या फिर मलंग कहा जाता है या फिर हैदरी कहा जाता है। ये लोग कौन होते हैं? हैदरी हो गए, मस्त कलंदर हो गए या फिर मलंग हो गए, ये सब वेंडरिंग सेंट्स होते हैं जिन्हें बाबाज कहते हैं। They hardly left any written accounts, है ना। तो ये लोग अपना जो काम था वो करते रहते थे और कोई हार्डली यानी हार्डली नहीं इनके रिलेटेड कोई रिटर्न अकाउंट्स मिले इनके, इन्होंने अपनी कुछ टेक्निक्स या कुछ लिखा होगा ऐसा हमें मिला नहीं है। Usually they followed very harsh form of asceticism, है ना। तो एसेटिज्म को फॉलो भी करते हैं बट बहुत हार्श फॉर्म को फॉलो करते हैं। और यहाँ पे हम देखते हैं डिफाइड और इग्नोर the rituals, जो भी रिचुअल्स और जितनी भी चीज़ें इन सबको इग्नोर किया जाता है या फिर डिफाई कहा जाता है, उन्हें बेशारा कहा जाता है। सो ये एक और हमें देखने मिलता है ग्रुप जो कि होता है sufism में। सो इस तरह से डिवाइड होते हैं दो तरह से ये जो सिलसिला है या फिर ये जो सूफीज है ये लोग। सो अब हम कुछ ये बाशारा जो है सूफी इनके कुछ ऑर्डर्स देख लेते हैं क्योंकि इनका तो हमें रिटर्न अकाउंट उतना मिला नहीं है। सो हम बेशारा का देख लेते हैं, बाशारा का देख लेते हैं। बाशारा जो है उसमें सबसे पहले हम देखते हैं चिश्ती ऑर्डर, chishti silsila. Chishti order was founded by Khwaja Moinuddin Chishti. Khwaja Moinuddin Chishti ने इसे 1142 से 1236 एडी के बीच में इसे बनाया था, इसे लाया था, ऐसा यहाँ पे कहा जाता है। ये जो थे मोइनुद्दीन चिश्ती इतना टाइम ये रहे। It began in Chisht, Chisht में ये बना इसलिए इन्हें chishti silsila भी कहा जाता है। एक स्मॉल टाउन है हेरात के पास अफगानिस्तान में, 930 एडी में ये शुरुआत हुई इसकी और ये हमें देखने मिलता है अफगानिस्तान से। बाद में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने इसे डेवलप किया, इसे ऑर्डर एक बना दिया, बट चिश्त की शुरुआत तो यहाँ इस सब चीज़ों की शुरुआत तो चिश्त से हुई थी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो थे ही एस्टेब्लिशेस खानका इन अजमेर। अजमेर में आपको खानका देखने मिलता है जहाँ पे ये जो पुअरेस्ट सेक्शन है सोसाइटी के लिए उनके लिए काम किया करते थे। आफ्टर his demise, जब उनकी डेथ हो गई, every year an annual कांग्रेगेशन होता है, एनुअल, एनुअल कांग्रेगेशन यानी जिसे हम उर्स कहते हैं वो होता है अजमेर में। अजमेर में एक होता है उर्स हर साल। आ, उसके बाद हम अगर देखते हैं तो it is most wide spread among the Sufi order, है ना। सबसे ज़्यादा सूफी ऑर्डर जो फैला हुआ है वो है chishti silsila, ये सबसे ज़्यादा आपको देखने मिलेगा। Its philosophy was based on the concept of so pantheistic monoism. Pantheistic monoism जिसे हम वहादत उल वजूद भी कहते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, पैंथेटिक मोनोइज्म यही है कि एक बिलीफ है that reality is identical with divinity, है ना। जो रियलिटी है वो सच्चाई जो है वो आइडेंटिकल है विद डिविनिटी, जो भी गॉड और ये सब है उनसे। सो इसे कहा जाता है पैंथेटिक मोनोइज्म। बट आप ये याद रखेंगे मोनोइज्म में एक ही गॉड पे यहाँ पे बिलीफ रखा जाता है। सो ये chishti silsila जो है वो इसे बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं and they were similar to Vedantic philosophy. Vedantic philosophy जो उससे काफ़ी जुड़े हुए हैं, जो फिलोसॉफी आपको हिंदुइज्म में देखने मिलती है वेदांतिक फिलोसॉफी। तो ये हो गया chishti silsila. chishti silsila के कुछ हम सूफीज देख लेते हैं, कुछ हम आ, इससे जुड़े हुए सूफी सेंट्स देख लेते हैं। उसमें सबसे पहले आपका नाम या जिनका नाम आता है वो है कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। इन्हीं के इसमें जो कुतुब मीनार है वो बनाया गया था। सेकंड है फरीदुद्दीन गंज शकर, ये होते हैं, इन्हें बाबा फरीद भी कहा जाता है। थर्ड is Sheikh Nizamuddin Auliya, इन्हें महबूब ए इलाही भी कहा जाता है। थर्ड फोर्थ हमें जो देखने मिलते हैं वो है शेख नसीरुद्दीन मोहम्मद, जिन्हें चिराग ए दिल्ली कहा जाता है, दिल्ली के चिराग। फिर नेक्स्ट आते हैं वो है शेख हमी हमीदुद्दीन नागौर ऑफ नागौर, नागौर के शेख हमीदुद्दीन, और इन्हें सुल्तान ए तरकीन भी कहा जाता है। सो, एक और आपको एक फैक्ट बता देता हूँ, याद रखिएगा, शेख निज़ामुद्दीन औलिया जो है, जिन्हें महबूब ए महबूब ए इलाही कहा जाता है, इनके एक शिष्य थे जिनका नाम है अमीर खुसरो, जो कि बहुत ही बहुत ही जाने माने पॉपुलर हमें देखने मिलते हैं, जो कि सूफी सिंगर थे, उसके साथ साथ पोइट थे और स्कॉलर्स थे, इंडिया इंडिया के स्कॉलर थे एक। सो ये सब हमें देखने मिलते हैं। ये थे डिसिपल और ये डिसिपल हुआ करते थे शेख निज़ामुद्दीन औलिया के, महबूब इलाही, चिराग दिल्ली यानी लैंप ऑफ दिल्ली। सो ये सब हमें देखने मिले हैं कुछ जो रिलेटेड है सूफी चिस्ता chishti silsila से। नेक्स्ट हम जो देखते हैं वो है सुहारवर्दी सिलसिला। सुहारवर्दी सुहारावर्दी सिलसिला जो है उसकी हम बात करें सुहरावर्दी, तो सुहरावर्दी में हम देखते हैं कि सिलसिला was founded by Sheikh Shihabuddin Suhrawardi. So Sheikh Shihabuddin Suhrawardi जो थे उन्होंने इसे बनाया था सुहरावर्दी सिलसिला को, और बगदाद में इसे बनाया गया। But was establish in India by Sheikh Sheikh Bahauddin Zakariya. Sheikh Bahauddin Zakariya जो थे उन्होंने यहाँ पे इन्हें इंडिया में लाया। 1182 से लेके तो 1262 में इसे इंडिया में लाया गया और he was given title that is Sheikh ul Islam by Iltutmish. Iltutmish ने इन्हें शेख उल इस्लाम का भी टाइटल दिया था, याद रखिएगा। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट ये थोड़ा सा पॉइंट है, शेख उल इस्लाम कौन थे, तो ये याद रखिएगा। और सोहरावर्दी सिलसिला आपको पता चल रहा है। He open his first khanqah in Multan. Multan में पहला खानका इन्होंने ओपन किया। The order believe that Sufi should own the three attributes, है ना, ऐसा ये मानते थे। तो फर्स्ट है that is property, second is knowledge and third is हल that is mystical enlightenment है। तो एनलाइटनमेंट भी होना चाहिए। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रॉपर्टी होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए और थर्ड जो है वो होना चाहिए हल। सो प्रॉपर्टी की बात की जा रही है क्योंकि तभी आप ट्रेन कर पाओगे जब आपके साथ ये सब होगा। ऐसा सुहारदी सिलसिला जो है ये इसे बहुत ज़्यादा यहाँ पे मानते हैं इन चीज़ों को। तो यहाँ पे तीनों चीज़ें आपको देखने मिली हैं। तो ये हो गया सुहरावर्दी सिलसिला। सुहरावर्दी सिलसिला के बाद हम जो आगे बढ़ते हैं वो है कदार का, कादरिया सिलसिला। सो कादरिया सिलसिला जो है वो शाह नमातुल्ला जो है उन्होंने इसे इंट्रोड्यूस किया इंडिया में, शाह नमातुल्ला ने। उसके बाद हम ये भी देखते हैं कि became popular in Punjab, specially Sindh में ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इसके जो पीर है, जो पीर होते हैं, पीर यानी अभी आप जानते हैं कौन है, पीर यानी जो स्पिरिचुअल टीचर्स होते हैं वो they supported the concept of Wahdat ul वजीद वजूद। सो वहादत उल वजूद को मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ ये क्या होता है। तो ये यानी जो एक ही गॉड होता है, पूरा पूरे यूनिवर्स का वन गॉड होता है। तो ये होता है वहादत उल वजूद, ये हम यहाँ पे बिलीफ रखा जाता है। और वहादत उल वजूद में ये भी कहा जाता है कि भगवान और जो बीइंग्स है वो एक ही है। तो ये सब यहाँ पे माना जाता है, हमारे अंदर ही होते हैं। तो सब ये जो है जैसे कि हम देखते हैं वेदांत स्कूल में, या फिर हम ये जो देख रहे हैं ये मोनोइज्म है, ये मोनोइज्म जो कि हमें यहाँ देखने मिलता है। उर्दू पोएट जो है वो है हसरत मोहानी और मोहम्मद इकबाल, ये इसी ऑर्डर को बिलोंग करते थे कदारिया सिलसिला को। तो कदा कादरिया सिलसिला ये एक और सिलसिला बन जाता है sufism का। नेक्स्ट is Naqshbandi सिलसिला। नक्शबंदी जो ऑर्डर है it was establish by Khwaja Bahauddin Naqshbandi, India में इन्हें लाया था। और मोस्ट पॉपुलर सेंट जो है इस सिलसिला के वो है अहमद सरहिंदी। अहमद सरहिंदी इसके सबसे फेमस मोस्ट पॉपुलर सेंट हमें देखने मिलते हैं। और इन्होंने खुद को एक टाइटल दिया था, उसका नाम है मुजाद्दिद। मुजादिद इस इन्होंने टाइटल दिया था, that is the reformer of new millennium, है ना। तो रिफॉर्मर है, नई जो चीज़ें लाने वाले वो रिफॉर्मर है, सब चीज़ों को अच्छा करेंगे, ऐसा यहाँ पे कहा जाता है नक्शबंदी सिलसिला में अहमद सरहिंदी। उसके बाद दिस सिलसिला became popular during the reign of Akbar. Akbar के वक्त बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था और it was radical in nature and had Aurangzeb as one of its follower. So radical यानी हम कह सकते हैं कि चेंज जो है, सोशल चेंज, उसको काफ़ी फॉलो करते हैं, ये इस तरह का रेडिकल है नेचर में। तो रिफॉर्मर रिफॉर्मर है इसमें और रिफॉर्मिस्ट भी हमें ये लोग देखने मिलते हैं, वो है नक्शबंदी सिलसिला के। सो ये हो गया नक्शबंदी सिलसिला। इसके बाद जो नेक्स्ट सिलसिला हम देखेंगे वो है शत्तरी सिलसिला। शत्तरी सिलसिला जो it was establish by Sheikh Sirajuddin Abdullah Shattar. तो इन्होंने इसे एस्टेब्लिश किया था, इसलिए इन्हें शत्तरी सिलसिला कहा जाता है। और ये सबसे ज़्यादा फेमस जो हुआ वो पॉपुलर हुआ मालवा जौनपुर बंगाल में। तानसेन जो है ये म्यूजिशियन जो थे अकबर के कोर्ट के, he was also follower of this order. ये शत्तरी सिलसिला को फॉलो करते थे, वो थे तानसेन। सो ये एक और हमें सिलसिला देखने मिलता है। और नेक्स्ट जो आखिरी सिलसिला हम पढ़ेंगे वो है कुबराविया सिलसिला। कुबराविया सिलसिला जो है it was founded by Najmuddin Kubra. ये मॉडर्न तुर्कमेनिस्तान जो आज रीजन आता है वहाँ पे इसे फाउंड किया गया था। It remain confined to those area, it did not undergo any major expansion. इसका बहुत बड़ा कोई एक्सपांशन हमें देखने नहीं मिला और ये उसी एरिया तक रह गया। It is also known as Firdausiya silsila, है ना, तो इसे फिरदौसिया सिलसिला भी कहा जाएगा। And is popular in eastern India, Bangladesh and Mauritius. ये तीन जगह पे ये काफ़ी फेमस है। सो यहाँ पे मैंने आपको इतनी सारी जो इन्फॉर्मेशन दी है, ये इन्फॉर्मेशन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी है।
Sufism से रिलेटेड। तो जो जो लोग जिस तरह से यहाँ ऑर्डर अपना बनाते हैं तो उनके नाम पे ज़्यादातर यहाँ पे सिलसिला का नाम दिया जाता है। सो ये एक एक सिलसिला देखने मिलते हैं अकॉर्डिंग टू जो डिफरेंट डिफरेंट सेंट्स है वो अपना ऑर्डर बनाते हैं। तो ये सब यहाँ पे हमें देखने मिला। सो हमने आज जितनी भी चीज़ें स्टडी की ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यूपीएससी या फिर other exams point of view. So ये यहाँ पे हमारी रिलीजियस मूवमेंट्स खत्म होती है। So this was lecture number ten from our medieval history of India series and कुछ सूफी सॉन्ग सुन के देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से भगवान को प्रे किया जाता है, किस तरह से भगवान की वर्शिप की जाती है थ्रू म्यूजिक, और इसी को हम कहते हैं Sufism. सो अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक जरूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो फॉलो और लाइक करें मेरे पेजेस को फेसबुक पे, Shreyas Badiye, Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन। अगर आप मुझसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं तो you can follow me on Instagram, Shreyas Badiye the peace lover is my Instagram ID, my email ID Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com. So thanks thanks for watching. अपना ख्याल रखिए और आप।